नमस्कार। आप अपनी लाइफ में कोई भी कार्य शुरू करो, चाहे वो छोटा हो या चाहे बड़ा हो, करना कुछ ना कुछ, लेकिन उससे पहले ये तीन question ask to yourself, अपने आप से ये तीन क्वेश्चन जरूर पूछना, तब ही जब उसके आंसर आपको राइट वे में मिल जाए तो वो कार्य स्टार्ट करना, बाकी मत करना। बाकी आपकी लाइफ में जो चल रहे हैं उसका चलने देना, नए कार्य के हाथ मत लगाना जब तक उन तीन क्वेश्चन का आंसर आपको ना मिले। अगर अच्छी तरह से उन तीन क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाए तो नया काम स्टार्ट करना, जोश के साथ करना, जुनून के साथ में करना। और पता है वो तीन क्वेश्चन किसने कहे? महान पंडित, महान राजनीतिक चाणक्य ने कहे। चाणक्य के बारे में आप जानते होंगे, मुझे ज्यादा बताने की जरूरत नहीं होगी। आज के टाइम में चाणक्य की बातें कितनी रिलेवेंट है आपकी लाइफ में। और यही तीन क्वेश्चन चाणक्य ने बताए थे कि कोई भी इंसान नया काम स्टार्ट करे तो आस्क टू योरसेल्फ, अपने आप से तीन क्वेश्चन पूछना, then again start your work, otherwise you don't do work, you will not do work, आप वर्क मत करना अगर इन तीन क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं मिले तो। अब वो तीन क्वेश्चन कौन से हैं जो चाणक्य ने बताए हैं, मैं आज आपको बताऊंगा, और उसके आंसर आपको मिले तो आपको नया काम करना और कुछ जीवन में कुछ करने की कोशिश करना, बाकी मत करना। नंबर वन, पहला question, ask to yourself, मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं? Why am I doing like this? क्या रीजन है मेरा ऐसा करने के लिए? मैं ये कार्य क्यों शुरू कर रहा हूं? उस कार्य का जो आप शुरू करना चाह रहे हो ना, उसमें क्यों जरूर लगाना और उसका आंसर ढूंढना कि आखिर इस कार्य के पीछे मेरी क्या मंशा है, मेरा क्या लक्ष्य है और क्या रीजन है कि मैं ये कार्य स्टार्ट कर रहा हूं। अगर इसका आंसर आपको मिल जाए तो नया कार्य स्टार्ट करना, बाकी मत करना। सेकंड, इस कार्य के क्या रिजल्ट होंगे, क्या परिणाम होंगे, what will be result in future.
जो आज मैं कार्य शुरू करने जा रहा हूं, इन कार्य का फ्यूचर में क्या परिणाम होंगे वो आपको जानने होंगे। और वो परिणाम किसको इफेक्ट करेंगे? आपकी फैमिली को इफेक्ट करेंगे, आपके रिलेटिव्स को इफेक्ट करेंगे, आपके फ्रेंड को इफेक्टिव करेंगे, आपकी सोसाइटी को इफेक्ट करेंगे, आपकी कंट्री को इफेक्ट करेंगे। तो इतना सब सोच कर के इसका क्या परिणाम होगा, क्या रिजल्ट होगा, तभी आप काम स्टार्ट करना, बाकी नया काम स्टार्ट मत करना। उसके परिणाम पर जरूर नजर डालना, क्योंकि विदाउट रिजल्ट आप जीरो हो जाओगे, आप शून्य हो जाओगे और आप कहीं के नहीं रहोगे। थर्ड एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्या मैं ये नया काम शुरू कर रहा हूं उसमें क्या मैं सफल हो पाऊंगा? अपने आप में कॉन्फिडेंस है या नहीं? या फिर दूसरों का देखा देखा आप काम स्टार्ट कर रहे हो, उसने वो काम स्टार्ट किया यार मुझे भी काम स्टार्ट करना चाहिए यार, उसने उस काम में इतनी सफलता पाई यार मैं भी पा सकता हूं यार। दूसरों की देखा देख स्टार्ट मत करना। उसने सफलता पाई है तो what is the reason behind this, किस कारण से पाई होगी, वो कुछ कर सकता है तो आप क्या कर सकते हो। देखा देख कभी मत करना। सबसे पहले तो काम स्टार्ट करो तो बिलीफ इन योरसेल्फ, अपने आप में विश्वास रखना कि मैं इस कार्य में सफल हो पाऊंगा। अगर आपको अपने आप के ऊपर विश्वास नहीं होगा तो आप किसी भी कार्य में सक्सेस कैसे होंगे? आप सक्सेस नहीं हो पाओगे। तो कोई भी कार्य स्टार्ट करो तो तीन क्वेश्चन अपने आप से जरूर पूछना, इसके आंसर मिल जाए तो आप ये काम स्टार्ट करना, बाकी मत करना। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं, इसके क्या परिणाम होंगे, क्या मैं इसमें सफल हो पाऊंगा, ये सब सोच विचार कर नया काम स्टार्ट करना, बाकी मत करना। अदरवाइज आप न घर के रहोगे न घाट के रहोगे।